Welcome. आज हम जानेंगे त्रिवेणी वृक्ष के बारे में। त्रिवेणी में तीन वृक्ष होते हैं, बरगद, पीपल और नीम। हमारे देश में इसे प्राचीन समय से लगाया जाता रहा है और इसे लगाने के लिए आजकल भी बढ़ावा दिया जा रहा है, क्योंकि यह बहुत ही उपयोगी होता है। सबसे पहले जानते हैं बरगद वृक्ष के बारे में। इसके चमड़े जैसे चमकदार पत्ते होते हैं। इसकी छाया में दस हज़ार से अधिक लोग इकट्ठे हो सकते हैं। इसकी दाढ़ी इसकी जड़ें होती हैं, जो वायु से नमी सोखकर वृक्ष को जल प्रदान करती है। इसके लाल रंग के बहुत ही स्वादिष्ट फल होते हैं। बरगद के वृक्ष की छाल कागज़ तथा रस्सियाँ बनाने के काम आती है। इस वृक्ष में कई औषधीय गुण भी होते हैं। इसे ज्ञान तथा जीवन का वृक्ष भी कहा जाता है कि यह भयानक सूखा भी सह सकता है। पीपल एक अर्ध सदाबहार वृक्ष है। इस पर एक या डेढ़ सेंटीमीटर के फल लगते हैं। लंबी डंडी के कारण पीपल के पत्ते हमेशा हिलते रहते हैं। यह सबसे पुराना फूल पैदा करने वाला वृक्ष है। पीपल को वृक्षों का राजा भी कहा जाता है। इसकी ऊंचाई लगभग 30 मीटर तक हो सकती है। पीपल 50 से अधिक बीमारियों में काम आता है। तीसरा है नीम। नीम की लंबाई 100 फुट तक हो सकती है। इस वृक्ष में बैक्टीरिया को मारने की सर्वाधिक शक्ति होती है। नीम के वृक्ष का प्रत्येक हिस्सा किसी न किसी बीमारी के काम आता है। नीम के फूलों से आंतों की बीमारियाँ ठीक हो जाती हैं। इसकी दातुन से दांतों में कीड़ा नहीं लगता। नीम से बहुत सी दवाइयाँ बनाई जाती हैं। इस प्रकार त्रिवेणी के वृक्ष स्वास्थ्य की दृष्टि से बहुत अधिक उत्तम होते हैं। मिट्टी के संरक्षण के लिए भी इन्हें लगाया जाता है। ये वृक्ष दो तीन हज़ार साल तक पुराने हो सकते हैं। आजकल इन्हें स्कूलों में लगाने के लिए बहुत बढ़ावा दिया जा रहा है तथा पार्कों में भी। Thank you. Stay with science.